हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? होपफुली फाइन होंगे। तो एक और वीडियो लेकर हम आपके सामने प्रेजेंट हैं। इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करने वाले हैं? इस वीडियो में ये डिस्कस करने वाले हैं कि कल Monday twenty eighth of November को जब हमारा मार्केट ओपन होगा तो क्या nifty BankNifty के लेवल्स रहेंगे, अगर हमें उन्हें प्रॉफिटेबल ट्रेड करना हो तो कैसे करें, क्या support होगा, क्या resistance होगा, कहाँ पे एंट्री लेनी चाहिए और कहाँ पर एग्जिट करना चाहिए। ठीक है, तो ये सारी बातें हम डिटेल और सिंप्लीफाइड वे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ये समझने का ट्राई करते हैं कि क्या मार्केट के सिनेरियोज हैं और हम कैसे उसे MONDAY को ट्रेड करें। ठीक है, तो जब भी हम nifty BankNifty का एनालिसिस करते हैं, रोज़ाना की तरह हमारी जो प्रोसेस होती है वो दो पार्ट में डिवाइडेड होती है। पहले पार्ट में हम ग्लोबल मार्केट का मूड या सेंटीमेंट जानने का ट्राई करते हैं, क्योंकि जो ग्लोबल मार्केट का मूड है या सेंटीमेंट है वो हमें ये डिसाइड करने में हेल्प करता है कि nifty कहाँ खुलने वाली है, BankNifty कहाँ खुलेगी, यानी हमारी मार्केट कहाँ ओपन होगी। बेसिकली ग्लोबल मार्केट का मूड या सेंटीमेंट हमें वो डिसाइड करने में हेल्प करता है। बट हमारा मार्केट खुलने के बाद साढ़े तीन बजे तक खुला रहता है। अब साढ़े तीन बजे तक हम उसके बेसिस पे सस्टेन नहीं कर सकते, तो ओपन होने के बाद रेस्ट साढ़े तीन बजे तक अगर हमें nifty BankNifty को ट्रेड करना हो, हमें ये प्रिडिक्ट करना हो कि अब डायरेक्शन क्या रहेगी, क्या हो सकता है, तो जो हमारे काम आते हैं वो nifty BankNifty के टेक्निकल्स लेवल आते हैं। तो हमें टेक्निकल लेवल्स जानने की ज़रूरत है, क्योंकि रेस्ट ऑफ द मार्केट में वही हमारी हेल्प करेगा प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग करने में। तो कई लोग क्या करते हैं, अगर ये देखते हैं कि ग्लोबल मार्केट का मूड अच्छा है तो कॉल खरीद लेते हैं खुलते ही, बेकार है तो पुट खरीद लेते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता। ग्लोबल मार्केट सिर्फ और सिर्फ ओपनिंग डिसाइड करने में हेल्प करती है। उसके बाद हमारे nifty BankNifty के टेक्निकल डिसाइड करते हैं कि आगे के दिन में क्या डायरेक्शन रहने वाली है। तो जो हमारी प्रोसेस है दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में हम ये देखेंगे कि ग्लोबल मार्केट का मूड क्या कह रहा है, सेंटीमेंट क्या कह रहा है। उसके बाद सेकंड पार्ट में हम nifty BankNifty के टेक्निकल चार्ट को एनालिसिस करेंगे और ये जानने का ट्राई करेंगे कि क्या लेवल्स हो सकते हैं MONDAY को जिन्हें हम ट्रेड कर सकें। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो अगर हम ग्लोबल मार्केट के मूड का मेजर करने का ट्राई करते हैं तो हम यूएस की स्टॉक मार्केट को फॉलो करते हैं, क्योंकि यूएस की स्टॉक मार्केट डोमिनेटिंग मार्केट है, वही ग्लोबल मार्केट का मूड एक तरीके से डिफाइन करती है। तो थर्सडे यूएस की मार्केट बंद थी थैंक्स गिविंग डे के कारण। फ्राइडे ओपन थी। फ्राइडे अगर हम देखें तो यूएस की जो मार्केट है उसमें दो मेन इंडेक्सेस हैं, एक डाउ जोन्स है जो उसकी डाइवर्सिफाइड इंडेक्स है, दूसरी नैस्डैक है जो टेक हैवी इंडेक्स है। Dow Jones around half percent के आसपास पॉजिटिव बंद हुई, 153 पॉइंट बंद हुई है।
फ्लैटिश काइंड ऑफ नोट पे बंद हुई है। लेकिन अगर हम डाउ का चार्ट देखेंगे तो डाउ ने जो वीकली क्लोजिंग है वो चौंतीस हज़ार थर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर दी है, जो टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग है, क्योंकि थर्टी फोर थाउजेंड का एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल था चार्ट, डाउ जोन्स के चार्ट में। पास्ट में उसने बॉटम भी बनाए थे और अभी थोड़े दिन पहले जो रैली एग्जॉस्ट हुई थी डाउ में वो थर्टी फोर थाउजेंड से ही हुई थी। तो टेक्निकली हम ये कह सकते हैं यूएस की मार्केट डाउ जोन्स जो उसकी इंडेक्स है वो फ्लैट ज़रूर क्लोज हुई है, बट टेक्निकली चार्ट पे बड़ी स्ट्रॉन्ग क्लोज हुई है, जो एक पॉजिटिव इंडिकेशन है यूएस मार्केट के लिए एंड ग्लोबल मार्केट के लिए। नैस्डैक अगर हम देखें हाफ परसेंट नेगेटिव 59 पॉइंट गिर के बंद हुई है। अगेन ये भी एक फ्लैटिश काइंड ऑफ नोट पे बंद हुई है। अच्छी बात नैस्डैक में टेक्निकली क्या है, इसने दो हफ्ते पहले ग्यारह हज़ार के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दी थी। ग्यारह हज़ार एक बड़ा क्रूशियल लेवल है फॉर नैस्डैक, एंड दो हफ्ते से उसके ऊपर कंसोलिडेशन कर रही है, जो एक इंडिकेशन है कि आगे चलने की तैयारी कर रही है नैस्डैक। तो अगर हम कंक्लूड करें, यूएस की मार्केट फ्राइडे फ्राइडे को ज़रूर एक फ्लैटिश नोट पे बंद हुई है, मगर ओवरऑल जो इनका टेक्निकल चार्ट है वो स्ट्रॉन्ग है, बुलिश नोट दिखा रहा है और ये दिखा रहा है कि आगे चलने के लिए तैयार है। डाउ एटलीस्ट यहाँ से हज़ार पॉइंट की रैली ले सकती है, पैंतीस हज़ार तक जा सकती है और नैस्डैक भी आगे काफ़ी अच्छे लेवल्स दिखा सकती है। तो ये ग्लोबल मार्केट का मूड था। अब हम तो फ्राइडे साढ़े तीन बजे बंद हो गए, बट हमारे जो nifty के फ्यूचर हैं सिंगापुर स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेड होते हैं, वो देखते हैं कि वो कहाँ पर बंद हुए। तो इंडाइसेस फ्यूचर्स में अगर चले तो वो अराउंड एट सिक्स सिक्सटी थ्री के आसपास बंद हुए हैं। हम बंद हुए हैं अट्ठारह हज़ार पाँच सौ बारह पे। तो एक तरीके से जो nifty के फ्यूचर है वो तो कहीं ना कहीं इस तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं कि मंडे को हम ऑल टाइम हाई पे खुल सकते हैं। ये इंडिकेशन सिर्फ nifty के फ्यूचर ही नहीं दे रहे। जब थर्सडे को मैंने, फ्राइडे को मैंने वीडियो अपलोड करी थी तब भी, भी आपको कहा था कि फ्राइडे का सस्पेंस लेवल यही है, क्या nifty अट्ठारह पाँच सौ के ऊपर क्लोजिंग मेंटेन करती है वीकली क्लोजिंग या नहीं। बहुत अच्छी बात है, बारह पॉइंट ही सही बट ऊपर क्लोजिंग देकर गई है। तो हम भी एक स्ट्रॉन्ग क्लोज होके गए, एक क्रूशियल लेवल के ऊपर क्लोज देके गए। अगर हम सस्टेन करते हैं तो श्योर श्योर अगला हफ्ता तो ऑल टाइम हाई का होना चाहिए, ठीक है। तो ग्लोबल मार्केट के मूड ठीक है, टेक्निकली स्ट्रांग है, सब कुछ ठीक है। आ, जो nifty के फ्यूचर्स हैं वो भी पॉजिटिव ओपनिंग की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं। तो हम ऐसा तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ऑल टाइम हाई ओपन होगी, क्योंकि अट्ठारह पाँच सौ का एक क्रूशियल लेवल है। हाँ, ये ज़रूर कह सकते हैं कि अगर सस्टेन करती है उस क्रूशियल लेवल को तो अगले हफ्ते ऑल टाइम हाई ज़रूर हिट करेगी, ठीक है। अब चलते हैं nifty के अपने पर्सनल टेक्निकल पे।
आ, कि हुआ क्या फ्राइडे। तो फ्राइडे अगेन थर्सडे को जब एक्सपायरी हुई थी तो nifty 18484 पे बंद होके गई थी, हल्का सा 18500 के नीचे बंद होके गई थी। क्रूशियल लेवल था 18500। यही देखना था कि फ्राइडे को, क्योंकि वीकली क्लोजिंग आती है हमारी, कि वीकली क्लोजिंग ऊपर दे पाती है या नहीं दे पाती। 28 पॉइंट ही पॉजिटिव बंद हुई है, बट जो इस पॉजिटिव क्लोजिंग में एक सिल्वर लाइनिंग है वो ये है कि 18500 के ऊपर क्लोजिंग देके गई है, बहुत अच्छी बात है। एक हल्की सी बुरी बात क्या है, BankNifty ने एक्सपायरी तिरालीस हज़ार के ऊपर काटी थी और फ्राइडे का यही सस्पेंस था, क्या इस फ्राइडे थर्सडे को जो क्लोजिंग आई है 43,000 के ऊपर वो फ्राइडे सस्टेन करेगी, वीकली क्लोजिंग ऊपर आएगी? आई नहीं, थोड़ी सी नीचे रह गई, ज़्यादा नहीं, 16 पॉइंट नीचे रही है, इतनी कोई माइनर मेजर तो नीचे नहीं रही है, बट अगर ऊपर आ जाती तो एक पॉजिटिव सा इंडिकेशन होता, बट ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं nifty 50 एक स्ट्रॉन्ग नोट पे क्लोजिंग देकर गई है वीकली। BankNifty हल्की सी डिसअपॉइंटमेंट देके गई है, अगर ये 43,000 के ऊपर होती तो बहुत अच्छी बात होती, बाकी रेस्ट अच्छा है, सब कुछ ठीक है। तो ये था ग्लोबल मार्केट का हाल और हमारी मार्केट का हाल। अब चलते हैं nifty BankNifty के चार्ट में और ये जानने का ट्राई करते हैं कि कल मार्केट में क्या हो सकता है, क्या लेवल्स रहने वाले हैं। उससे पहले जैसे कि हम हर वीडियो में बोलते हुए आ रहे हैं कि अगर आपके पास कोई सजेशन है तो आप सजेशन दे सकते हैं ताकि हम अपनी वीडियोस को और बेटर बना सकें। तो एक सजेशन आया था कि हम अगली वीडियो जब पब्लिश करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अब मैं MONDAY के लेवल्स बता रहा हूँ, तो जो मैंने फ्राइडे को लेवल्स अपडेट किए थे उसमें हम कैसे ट्रेड करते फ्राइडे को, कहाँ का एंट्री जनरेट हुई, अगर ये हम एक छोटा सा डिस्कशन कर सकें तो इससे क्या होगा और हेल्पफुल हो पाएगा एनालिसिस। तो अब की बार टाइम है तो हम एक बार वो डिस्कस करते हैं। तो मैंने ये BankNifty का चार्ट खोला है, इंट्राडे चार्ट फ्राइडे का, और मैं एक ये डिस्कशन करना चाह रहा हूँ कि फ्राइडे को जो हमने लेवल्स दिए थे जिसके अकॉर्डिंग हमें ट्रेड करना था, उस पर कहाँ एंट्री बनी, हम कहाँ पे एंट्री ले सकते थे, कहाँ हमारा स्टॉप लॉस होता, क्या हमारा टारगेट होता। BankNifty का चार्ट मैंने ओपन किया है, इस वीडियो में एक बार वो डिस्कस कर लेते हैं ताकि जो लोग थोड़े बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं, जिन्हें समझ में नहीं आता कि हमें कैसे ट्रेड करना है इन लेवल्स को, उनको थोड़ी सी हेल्प हो सके। तो मैं दो चार्ट में बताऊंगा, क्योंकि मैं मोस्टली बोलता हूँ कि आप 30 मिनट का चार्ट फॉलो करो या 15 मिनट का भी कर सकते हो आप। तो अब लोगों में इतना पेशेंस नहीं होता, तो मैं 30 मिनट के अकॉर्डिंग भी बता रहा हूँ और 15 मिनट के अकॉर्डिंग भी बता रहा हूँ कि आप कैसे ट्रेड कर सकते थे, ठीक है। तो दो लेवल्स हमने दिए थे, एक 43,250, एक 43,000, ठीक है। आ, ये पहली कैंडल है nifty की, BankNifty की सॉरी।
Monday की आ, जो फ्राइडे की सवा नौ की पहली कैंडल है। आ, वीडियो में हमने कहा था कि अगर BankNifty ओपन हो और 43,250 जाए और वहाँ पर कोई बेरिश रिवर्सल कैंडल सिग्नल दे, बेरिश रिवर्सल सिग्नल यानी कोई ऐसा सिग्नल जो बियर के कमबैक की तरफ इंडिकेशन दे रहा है, वो कोई कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकती है जो बताए बियर कमबैक कर चुका है। तो अगर हम 30 मिनट को फॉलो करें, 30 मिनट का अगर हम ट्रेड करते हैं तो ये पहली कैंडल बनी थी जो लॉन्ग लेग डोजी बनी थी। लॉन्ग लेग डोजी एक डोजी का टाइप होता है जिसकी अपर शेडो और लोअर शेडो काफ़ी लंबी होती है, जो बड़े कंफ्यूज्ड माहौल को इंडिकेट करता है। इसके बेसिस पे हम कोई ट्रेड नहीं ले सकते, हमें अगली कैंडल का वेट करना पड़ता है। अगली कैंडल रेड बनी, उसने दिखाया मार्केट में बियर आ गया है, जो कंफ्यूजन था उसे क्लियर कर दिया। डोजी आया, रेड कैंडल बनी, कहाँ पे बनी? तिरालीस हज़ार दो सौ के ढाई सौ के लेवल पे जो हमने दिया था। एक अच्छी सेल की एंट्री थी क्योंकि resistance पे कैंडल ने इंडिकेट कर दिया था कि बियर कमबैक कर गया। शॉर्ट कर सकते थे BankNifty, शॉर्ट का मतलब आप फ्यूचर शॉर्ट भी कर सकते थे, आप पुट भी बाय कर सकते थे, आप कॉल भी सेल कर सकते थे। पुट बाय कौन सी करते? जस्ट आउट द मनी या उसके बाद वाली। अगर आप रिस्की ट्रेडर हो तो एट द मनी भी कर सकते थे। पुट कौन सी सेल कर सकते थे? जस्ट आउट द मनी या उसके बाद वाली। और अगर आप सेफ प्लेयर हैं तो फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड वाली कर सकते थे, ठीक है। फोर्टी थ्री टू फिफ्टी पे हम सेल करते हैं। टारगेट वीडियो में बताया गया था लेवल्स में फोर्टी थ्री थाउजेंड होता, जो उसने एक कैंडल अगली ग्रीन बनाई, फिर इस कैंडल में जाके अचीव कर लिया था, यानी दो घंटे के अंदर अचीव हो गया था, ठीक है। अगर सेम ट्रेड हम पंद्रह मिनट में देखें, पंद्रह मिनट के चार्ट में, तो पंद्रह मिनट के चार्ट में क्या करा, ये पहली कैंडल है स्ट्रॉन्ग ग्रीन, अगली रेड बनी, बेरिश एनगल्फ बना है। बेरिश एनगल्फ अगेन एक कैंडलस्टिक पैटर्न होता है जो बियर के कमबैक को शो करता है। तो अगर हम पंद्रह मिनट को फॉलो करते हैं, बाकायदा मैं रिकमेंड नहीं करता, बट ठीक है, अगर आप फॉलो करते हो तो अगेन resistance पे कैंडलस्टिक पैटर्न बना था, आप सेल कर सकते थे। तिरालीस हज़ार टारगेट होता जो यहाँ पर पौने बारह बजे वाली कैंडल में अचीव हो गया था। ये पहली एंट्री थी दिन की जो BankNifty में फ्राइडे को बनी थी, ठीक है। अब आगे देखते हैं, दोबारा थर्टी मिनट के चार्ट में चलते हैं। तो हमारा यहाँ टारगेट अचीव हो गया था थर्टी मिनट के चार्ट में। उसके बाद क्या हुआ, BankNifty तिरालीस हज़ार पे साइडवेज हो गई। उसने तिरालीस हज़ार को तोड़ा, फोर्टी थ्री थाउजेंड को, जो उसका एक support था, आ, एक क्रूशियल लेवल था बेसिकली, ऊपर क्लोजिंग दे कर गई थी तो वो support ही बन गया था। उसके बाद पूरे दिन बस वहीं पे साइडवेज हो गई, ठीक है। तो अगर बाई चांस आपने सेकंड ट्रेड इस बात पे सेल की ली होती कि अपने support को तोड़ के उसके नीचे सस्टेन भी कर रही है, तो मार्केट में मोमेंटम तो आया नहीं। एक बार गिरा तो जो प्रीवियस डे का एक माइनर सा छोटा सा support था थर्टी मिनट के चार्ट में, वहां से बाउंस बैक कर गया। जो एक्चुअल इसका स्ट्रॉन्ग support था वो तो तिरालीस हज़ार सात सौ था, sorry forty two thousand seven fifty था, वहां तक नहीं आया। तो कंक्लूड यही कर सकते हैं कि फ्राइडे को एक बढ़िया एंट्री बनी थी मॉर्निंग में, उसने 250 पॉइंट का पूरा टारगेट भी दिया। उसके बाद BankNifty साइडवेज हो गई तो कोई एक अच्छी खास एंट्री बन नहीं पाई। अगर बीच में एक बनी भी थी तो वो बीच में जो माइनर एक support आ रहा था थर्टी मिनट के चार्ट में, वहाँ से वो बाउंस बैक कर गया। पंद्रह मिनट के चार्ट में भी सेम कहानी है। पहली एंट्री बहुत अच्छी बनी थी बेरिश एंगल्फिंग से, उसके बाद वो साइडवेज हो गया और उसने कोई भी एंट्री नहीं दी है, क्लियर कट एंट्री। तो हमें जब साइडवेज हो गया है तो दूर रहना है जब तक कोई क्लियर कट एंट्री ना बने, क्योंकि क्या है फिर हम बीच में घुसते हैं, प्रीमियम डिके होता है और हमें लॉसेस होते हैं। तो ये एक मैंने रफ आइडिया देने का ट्राई किया कि आपको कैसे इन लेवल्स को ट्रेड करना है। होपफुली आपको थोड़ी क्लियरिटी आई होगी। आने वाले वीडियोस में मैं ट्राई करूँगा कि ऐसे मैं एड ऑन और करता रहूँ ताकि और आपको क्लियरिटी आ सके। ठीक है, तब nifty BankNifty के लेवल्स पे आते हैं। सबसे पहले nifty के support एंड resistance को देख लेते हैं। तो जो nifty का support आ रहा है वो 18449 से 18500 का एक जोन आ रहा है। एक जोन है 18250 से एक 282 का जोन, एक 18000 का लेवल है। ये तीनों इसके लिए एज अ support काम करेंगे। ठीक है, resistance का आ रहा है 18604 पे और 18750 पे। अब अगेन मार्केट में दो टाइप की एंटिटी होती है, एक ऑप्शन बायर एक ऑप्शन सेलर। दोनों के प्रोस्पेक्टिव से देख लेते हैं। अगर आप सेलर हैं तो 18900 के ऊपर वाली कॉल सेल कर सकते हैं और 18100 के नीचे वाली पुट सेल कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो क्या करें, ऑप्शन बायर है, कॉल बाय करना चाहते हैं तो कब कर सकते हैं, अगर 18600 के ऊपर ओपन हो और सस्टेन करे। सस्टेन अगेन इंपॉर्टेंट वर्ड है, मैं हर वीडियो में कहता हूँ, क्योंकि कई बार लोग क्या करते हैं, support के ऊपर खुलता है बाय कर, सॉरी resistance के ऊपर खुलता है बाय कर लेते हैं, support के नीचे खुलता है सेल कर देते हैं। बहुत गलत अप्रोच है। सस्टेन होने पर ही कोई ट्रेड ली जाती है, क्योंकि कई बार क्या होता है resistance के ऊपर खुलता जरूर है, सस्टेन नहीं करता और तुरंत नीचे आ जाता है, आप फंस जाते हो। तो सस्टेन मतलब एक पंद्रह मिनट की एटलीस्ट या तीस मिनट की कैंडल ऊपर क्लोजिंग दे दे, तीस मिनट की कैंडल के साथ ज़्यादा कन्विक्शन है। तो अट्ठारह छः सौ चार के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करे तो बाई करेंगे, अट्ठारह साढ़े सात सौ हमारा टारगेट होगा। या एटीन फोर फोर्टी नाइन से अट्ठारह पाँच सौ का जोन आ रहा है, इसके ऊपर ओपन हो, सस्टेन करे तो भी हम कॉल बाय कर सकते हैं। Eighteen six zero four will be our target. और कब कॉल बाय करें, अगर nifty गिर के आती है एटीन फोर हंड्रेड पे, कोई बाय का सिग्नल देती है, बाय के सिग्नल अगेन कोई कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकता है या कोई इंडिकेटर हो सकता है जो बुल के कमबैक को शो करे, क्योंकि कई बार क्या करते हैं लोग support पे आता है खरीद लेते हैं, वहाँ support टूट भी सकते हैं। तो support पे कंफर्मेशन, कंफर्मेशन होना इज़ वेरी मैंडेटरी होना चाहिए, तभी हमारी हाई कन्विक्शन आती है और तभी हमें एंटर करना चाहिए। ठीक है, तो अट्ठारह चार सौ पे बुलिश सिग्नल बनता है, आप कॉल बाय करें जरूर। एटीन फाइव हंड्रेड और एटीन सिक्स जीरो फोर हमारे टारगेट होंगे। एटीन टू फिफ्टी से एटीन टू एट्टी टू का जोन आ रहा है, इस जोन में कोई बुलिश सिग्नल बनाए, again it's a call buy opportunity, आप कॉल बाय कर सकते हैं। एटीन फोर हंड्रेड पहला और एटीन फाइव हंड्रेड दूसरा टारगेट होगा। अट्ठारह हज़ार पे आए, कोई बाय का सिग्नल बनाए, कोई बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाए लाइक हैमर, Bullish engulfing, bullish harami, inverted hammer, जो बुल के कमबैक को शो करे। Again it's a call buy opportunity. Eighteen hundred, eighteen one hundred first and eighteen two fifty से टू एट्टी टू का जोन आ रहा है, ये हमारा दूसरा टारगेट होगा। 18,000 तक आने के चांसेस MONDAY को बहुत कम है, लेकिन मैंने हर सिनेरियो इंक्लूड कर दिया है ताकि कुछ भी मार्केट में सामने आए तो हम उसे डील कर पाए। पुट कब बाय करें? अगर 18604 के नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, पुट बाय 18449 से 18500 का जोन पहला और 18400 दूसरा टारगेट होगा। 18449 से 18500 का जोन आ रहा है, इसके नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, again it's a put buy opportunity. 18400 पहला और 18250 से 18282 दूसरा टारगेट होगा। 18400 के नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, 18250 से 282 का जो जोन आ रहा है ये हमारा टारगेट होगा। और 18250 के नीचे ओपन हो तो 18150 पहला और 18000 दूसरा टारगेट होगा। पुट बाय और कब कर सकते हैं? अगर BankNifty राइज होके आए MONDAY को अट्ठारह साढ़े सात सौ पे के लेवल पे कोई बेरिश सिग्नल बनाए, अगेन बेरिश सिग्नल कोई इंडिकेटर हो सकता है जो आपको बियर के कमबैक का इंडिकेशन दे या कैंडलस्टिक पैटर्न हो सकता है, क्योंकि अगेन हम गलती क्या करते हैं, resistance पे आते हैं, सेल कर देते हैं, resistance भी टूट सकते हैं, तो कंफर्मेशन चाहिए। तो 18750 पे आए, कोई बेरिश सिग्नल बनाए, again it's a put buy opportunity. 18604 first and 18449 से 18500 दूसरा टारगेट होगा। ये 18604 आए, कोई बेरिश सिग्नल बनाए, again it's a put buy opportunity. 18449 से 18500 पहला और 18400 दूसरा टारगेट होगा। तो NIFTY के लेवल्स थे, हमें बस यही करना है, इन लेवल्स पे जब एंट्री बने तभी एंटर करना है और जब एग्जिट बने तब एग्जिट करना है, क्योंकि हम क्या करते हैं, हर जगह मार्केट में घुसने का ट्राई करते हैं, हर जगह हर वक्त मार्केट में नहीं एंटर किया जा सकता। हमें पेशेंस के साथ राइट टाइम की, राइट एंट्री की, राइट अपॉर्चुनिटी का वेट करने की ज़रूरत है। जैसी ही वो बनती है हमें तुरंत उसे ग्रैब करना है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं BANKNIFTY पे। BANKNIFTY का support है 42,750, 42,367 से 42,500 और 42,250। resistance आ रहा है तिरालीस ढाई सौ, तिरालीस पाँच सौ और 44,000। क्रूशियल लेवल लिया है 43,000 का। NIFTY में मैंने अट्ठारह पाँच सौ को क्रूशियल क्यों नहीं लिया, क्योंकि वीकली क्लोजिंग ऊपर आ गई, इसमें वीकली क्लोजिंग नहीं आई है, इसलिए मैंने इसे क्रूशियल लेवल में इंक्लूड किया। अब देखते हैं कैसे BANKNIFTY को हम ट्रेड कर सकते हैं। तो दो टाइप की एंटिटी होती है, एक ऑप्शन बायर, एक ऑप्शन सेलर। अगर आप सेलर हैं तो 45,000 के ऊपर वाली कॉल सेल कर सकते हैं, 40,000 के नीचे वाली पुट सेल कर सकते हैं। अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो सेफ प्ले है। option selling में अनलिमिटेड रिस्क होता है, तो मैं हमेशा सेफ प्ले करने की रिकमेंडेशन देता हूँ और उसी हिसाब से स्ट्राइक बताता हूँ। इन स्ट्राइक में ज़्यादा रिवॉर्ड तो नहीं मिलेगा आपको, मगर सक्सेस होने की श्योरिटी बहुत मिलेगी, ठीक है।
अब अगर आप कॉल बायर हैं तो क्या करें, 43,250 के ऊपर ओपन होती है, सस्टेन करती है, कॉल बाय करें, 43,490 आपका टारगेट होगा। तिरालीस हज़ार के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करें, again it's a call buy opportunity. 43,240 पहला और 43,490 दूसरा टारगेट होगा। 42,750 के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करे, again it's a call buy opportunity. तिरालीस हज़ार पहला और तिरालीस दो सौ चालीस दूसरा टारगेट होगा। ठीक है, और कब कॉल बाय कर सकते हैं? अगर गिर के बयालीस साढ़े सात सौ आए, इंट्राडे चार्ट में कोई बुलिश सिग्नल बनाए तो हम कॉल बाय करेंगे। तिरालीस हज़ार पहला, तिरालीस दो सौ चालीस दूसरा टारगेट होगा। Forty two two three sixty seven से फोर्टी टू फाइव हंड्रेड का जोन आ रहा है, यहाँ पर आए कोई बुलिश सिग्नल बनाए, it's again a call buy opportunity. Forty two seven forty पहला, फोर्टी टू नाइन नाइन्टी दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी टू टू फिफ्टी पे आए, कोई बुलिश सिग्नल बनाए, again it's a very good call buy opportunity. बयालीस हज़ार पाँच सौ, बयालीस हज़ार सात सौ चालीस दूसरा टारगेट होगा। लास्ट है बयालीस हज़ार आए, जिसके आने के चांसेस बहुत कम है, बट हर सिनेरियो हमने इंक्लूड कर दिया, तो भी कॉल बाय अपॉर्चुनिटी है। बयालीस दो सौ चालीस पहला और बयालीस पाँच सौ दूसरा टारगेट होगा। ये लेवल्स थे जहां पर हम कॉल बाय की अपॉर्चुनिटी सर्च कर सकते हैं। पुट हम कब बाय करें? अगर तिरालीस हज़ार के नीचे ओपन होती है, सस्टेन करती है, it's a put buy opportunity. Forty two seven fifty पहला और फोर्टी टू फाइव हंड्रेड दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी टू सेवन फिफ्टी के नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, पुट बाय कर सकते हैं। फोर्टी टू फाइव हंड्रेड हमारा टारगेट होगा। फोर्टी टू थ्री सिक्सटी सेवन से फोर्टी टू फाइव हंड्रेड का जोन आ रहा है, इसके नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, again it's a put buy opportunity. बयालीस हज़ार दो सौ साठ हमारा टारगेट होगा। लास्ट है फोर्टी टू टू फिफ्टी के नीचे ओपन हो, सस्टेन करे, again it's a put buy opportunity. बयालीस हज़ार हमारा टारगेट होगा। लास्ट है nifty राइज होके आए, BankNifty सॉरी फोर्टी थ्री टू फिफ्टी पे आए, जैसे कि फ्राइडे को हुआ, कोई बेरिश सिग्नल दे जैसे फ्राइडे को दिया था, पुट बाय करेंगे फोर्टी थ्री थाउजेंड पहला, फोर्टी टू सेवन सिक्सटी हमारा दूसरा टारगेट होगा। या फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड पे आए, कोई बेरिश सिग्नल बनाए, again it's a put buy opportunity. Forty three two sixty पहला और फोर्टी थ्री थाउजेंड दूसरा टारगेट होगा। तो ये BankNifty के लेवल्स थे। हमें बस इतना ही करना है, इन्हीं लेवल्स के साथ स्टिक रहना है। जब इन पे एंट्री बने एंटर करना है, एग्जिट बने एग्जिट करना है। मेरी श्योरिटी आप ऐसा करते हो तो मैक्सिमम ट्रेड आपके प्रॉफिटेबल होंगे। तो आने वाला ट्रेडिंग डे MONDAY आप सबके लिए प्रॉफिटेबल हो, आने वाला वीक आप सबके लिए प्रॉफिटेबल हो। इसी विश के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आ, ये लेवल्स आपकी हेल्प करेंगे MONDAY प्रॉफिटेबल ट्रेड करने में। वीडियो आपको अच्छी लगे आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि हम ऐसी और वीडियो लेकर आए तो आपको पता चलता रहे। आप उस वीडियो से अपनी नॉलेज बढ़ा सको, नई चीज़ें सीख सको और प्रॉफिटेबल ट्रेड भी कर सको। यही हमारा ट्राई है। और कोई सजेशन हो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जैसे कि हमने एक सजेशन को इम्प्लीमेंट किया है, ऐसे हो सकता है और कोई आप ऐसा कंस्ट्रक्टिव सजेशन दे जो हमें और बेटर आपको समझाने में हेल्प करे। ठीक है, तो इसी विश के साथ कि आने वाला वीक आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। Happy trading.